हेलो नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है tensionfreestudy में। दोस्तों, आप लोगों को आज इस वीडियो में Class-10th का मैथ का दो चर वाले रैखिक समीकरण चैप्टर का स्टार्टिंग लेकर आए हैं। अब जो है एक बगल से एक एक पॉइंट को जो है ध्यान में रखते हुए पढ़ना है और उसके बाद जो है जितना भी मैथ का सॉल्यूशन है, जितना भी उन सभी को सॉल्व करना है। तो आप लोगों को इसमें कहीं भी प्रॉब्लम हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर दें। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका ये दो चर वाले रैखिक समीकरण चैप्टर है, तो इसमें जो है दो चर, तो इसीलिए हम लोग जो यहाँ पे चर और अचर लिखे हैं। ये चर जो हो गया, जो कि जिसका मान आने के बाद वो गायब हो जाता है, भाग जाता है, चला जाता है, उसको हम चर बोलते हैं। अचर जो शुरू से अंत तक हिसाब में बना रहता है। जैसे चर आपका हो गया ए से लेके जेड तक, A B C D X Y Z तक, और अचर जो हो गया जीरो दो तीन एक चार पाँच, मतलब अनंत तक हो गया। ये सभी जो है अचर कहलाता है, जिसका मान की फिक्स होता है, निश्चित होता है। अब हम लोग देखते हैं, देखिए वही चर आप लोग समझ गए, तो दो चर, तो जिसमें ये एक्स एक्स वाई हो जाए या ए बी हो जाए या बी सी हो जाए, सी डी कुछ भी, तो जिसमें चर की संख्या दो होगा और रैखिक जिसका कि घात एक होना चाहिए, रैखिक समीकरण जो होता है जिसका घात केवल एक होता है, और दो चर जिसमें चर की संख्या दो हो, तो दो चर वाले रैखिक समीकरण, तो उसका हम लोग परिभाषा देखेंगे। चैप्टर जो नाम था उसका हम मीनिंग समझ गए, दो चर वाले रैखिक समीकरण। अब हम इसका परिभाषा देखते हैं, दो चर वाले रैखिक समीकरण किसे कहते हैं। ये परिभाषा है कि A X plus B Y plus C, इस रूप में जो है दो चर वाले समीकरण मिलता है। जैसे देखिए एक्स और वाई ये दो चर है, अब कहेगा ए बी सी भी चर है, लेकिन आप आगे देखिए इसका परिभाषा, A X plus B Y plus C, जिसमें, जिसमें ए बी सी, ये जो ए बी सी है, ये ए बी सी जो है, ये A B C belongs to R, ये जो सिंबल इस तरह का है ये बिलोंग्स का है, संबंधित जिसको हम बोल सकते हैं। तो A B C belongs to R, R जो है रियल नंबर कहते हैं, वास्तविक संख्या। तो ए बी सी का स्थान पर आपको कोई ना कोई नंबर मिलेगा, एक दो तीन चार जीरो पाँच जो भी मिल जाए, तो रियल नंबर वास्तविक संख्या मिलेगा। और A not equal to zero, मतलब ए का मान कभी भी जीरो नहीं होगा, और B not equal to zero, B का मान कभी जीरो नहीं होगा, या तो एक होगा या एक से बड़ा, जीरो से बड़ा ही होगा या जीरो से छोटा, मतलब या तो माइनस में होगा या तो प्लस में होगा, लेकिन जीरो नहीं होगा ए का और बी का मान। हाँ, सी का जीरो हो सकता है। के रूप के समीकरण को दो चर वाले रैखिक समीकरण कहते हैं। आसानी से परिभाषा याद हो जाएगा कि A X plus B Y plus C, जिसमें A B C belongs to real number R और A not equal to zero और B not equal to zero के रूप के समीकरण को दो चर वाले रैखिक समीकरण कहते हैं। आप लोग समझ गए होंगे। एग्जाम्पल में देख लीजिए कि two x minus three y plus पाँच बराबर जीरो, ये दो चर वाले रैखिक समीकरण है। इसमें दो चर है, एक चर है एक्स, दूसरा चर है वाई, और सी जो है अचर पद जो कि पाँच है। इसी प्रकार से ये एग्जाम्पल और रहा, root under x root under two x plus पाँच वाई प्लस तीन बराबर जीरो, इसमें भी एक एक्स है एक वाई है। यहाँ पर देखिए ए का मान दो है, बी का मान तीन है, सी का मान पाँच है। इसमें रूट टू है, इसमें बी का मान पाँच है और सी का मान तीन है। तो ए बी सी जो है रियल नंबर आपको मिलेगा, वास्तविक संख्या। आप लोगों को वास्तविक संख्या का परिभाषा पता होना चाहिए कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के समूह को जो है परिवार को वास्तविक संख्या कहते हैं। और आप लोगों को परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या भी पता होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म किसे कहते हैं, इसका परिभाषा देखेंगे हम। दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म परिभाषा आपका हो जाता है कि जब दो चर वाले दो रैखिक समीकरण को एक साथ लेने पर उसे दो चर वाला रैखिक समीकरण युग्म कहते हैं। देखिए दो चर वाला रैखिक समीकरण युग्म, तो दो चर वाला रैखिक समीकरण आप लोग समझ चुके समझ चुके हैं। तो ये जो युग्म है, युग्म का मतलब होता है जोड़ा। तो जब आप दो चर वाले दो रैखिक समीकरण को लेते हैं तब वह जो है रैखिक समीकरण युग्म कहलाता है। तो इसका परिभाषा हो गया आपका कि जब दो चर वाले दो रैखिक समीकरण युग्म को एक साथ लेते हैं तो उसे दो चर वाला रैखिक समीकरण युग्म कहते हैं, जिसको युग्म का मतलब होता है जोड़ा युग्म। तो एग्जाम्पल हो गया जैसे x plus Y बराबर दो ले लिए, उसके बाद ले लिए x minus Y बराबर जीरो, ये आपका दो जोड़ा ले लिए तो ये एक युग्म हो गया। उसी प्रकार से दूसरा हो गया two x plus three y बराबर पाँच, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, ये आपका जोड़ा में दो चर वाले रैखिक समीकरण है, इसीलिए इसको हम जो है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म कहते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, दो चर वाले रैखिक समीकरण निकाय, दो चर वाले रैखिक समीकरण निकाय। तो आप लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण समझ चुके हैं। अब निकाय, निकाय का मतलब होता है एक, एक जो है घर की तरह होता है निकाय, जैसे जैसे परिभाषा देखिए आप लोग इसका, जब दो चर वाले दो या दो से अधिक रैखिक समीकरण को साथ लेने पर जो निकाय बनता है, एक सिस्टम बनता है, तो उसको जो है हम उसको जो है रैखिक समीकरण निकाय कहते हैं। जब हम दो को एक साथ लेते हैं रैखिक समीकरण, दो चर वाले रैखिक समीकरण, तो उसको युग्म बोलते हैं, युग्म भी बोलते हैं। और उससे जो है एक निकाय या सिस्टम भी बनता है। निकाय का इंग्लिश में हम लोग सिस्टम बोलते हैं, तो उसे हम रैखिक समीकरण निकाय भी कहते हैं। इसका परिभाषा हो गया आपका दो चर वाले दो या दो से अधिक रैखिक समीकरण को एक साथ लेने पर बना निकाय, बना एक सिस्टम को ही रैखिक समीकरण निकाय कहते हैं। जैसे एग्जांपल में हो गया x plus two y minus एक बराबर जीरो, दूसरा हो गया three x minus y plus पाँच बराबर जीरो। यह एक सिस्टम बन गया है कि x का मान दोनों समीकरण को एक साथ लेने पर जब हल करेंगे तो समीकरण का मान जो निकलेगा x का और y का मान एक ही निकलेगा, एक x का मान निकलेगा और एक y का मान निकलेगा। और जब दोनों में पुट करेंगे x और y का मान तो ये जीरो ही निकलेगा, तो ये संतुष्ट करेगा। तो यही जो है एक निकाय हुआ, सिस्टम हुआ। तो आप लोग इनका परिभाषा समझ गए होंगे। अब हम लोग आगे देखते हैं। रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप क्या होता है। रैखिक समीकरण युग्म जो जोड़ा जाता है उसका व्यापक रूप ये होता है कि a x plus b one, a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो, और दूसरा जगह a two x plus b two y plus c two. ये a one b one c one, a two b two c two, ये दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप हुआ। देखिए हम जो यहाँ पे रैखिक समीकरण युग्म लिखे हैं, इसके पहले जो है आपका दो चर वाले, यहाँ ये जो ये जो चैप्टर स्टार्ट हुआ इसमें आपको पूरा जो पढ़ना है दो चर वाले रैखिक समीकरण ही पढ़ना है। और यहाँ पे a one b one c one जो है और a one b one c one और a two b two c two जो है, ये सभी वास्तविक संख्याएं हैं। ये सभी वास्तविक संख्याएं हैं जिसको कि बड़ी आर से सूचित करते हैं, रियल नंबर। तो आप लोग यहाँ तक इन सभी परिभाषा को जो है यदि नहीं लिख पाते हैं तो वीडियो को पॉज करके रोक रोक करके लिख सकते हैं, लिख लीजिए। अब हम लोग आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं पार्ट टू में। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।